तो हमास और हिजबुल्ला की डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बूरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन नेतन याहू के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का फंदा बता रही हैं हाला कि इसराइल के बात करें तो इसराइल के पास अब दो विकल्ग बचे हैं या तो वो सीसफायर कर दे या फिर इस युद को लंबे वक्त तक लड़ने के लिए तयार रहे लेकिन इसराइल सीसफायर करना नहीं चाता लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हतियारों की कमी भी होने लगी है और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है वीडियो के एक-एक फ्रेम को बहुत गोर से देखिए हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसराइल की सेना से कैसे लड़ रहा है ये वीडियो इसका उदारण है हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत कुछ सौ डॉलर भी नहीं होगी जमीन से दाग रही है इतना सस्ता और जोगार का रॉकेट हमास में तयार किया है कि इसराइल पहुंचक का है इन सस्ते से रॉकेट के लिए इसराइल को अपने लाखों दॉलर की मिसाईले खर्च करनी वड़ रही है क्योंकि घाजा की ओर से आया एक दिन का भी इसराइली डिफेंस के टार्गेट पर है और वो इसराइल की सीमा में दाखिल हो उससे पहले नर्टो नाबूत किया जाना ज़रूरी है हधियार शास्त्र समझे और युट में इसराइल के नुक्सान को समझे हमास का सस्ता रॉकेट इसराइल की महली बेसाई कीमा सौ से पात सो डॉलर कीमा लाखों डॉलर इसराइली खुफिया अजेंसी और इसराइली एरफोर्स की सारी टाका दिन जैसे बेहत कमजोर और हलके रॉकेट को रोपने में लग रही है हमास के अलकुद्स ब्रिगट में ऐसा प्रेन लगाया है कि इसराइल की परिशानी बढ़ गई है यहां आपको हमास के अलकुद्स ब्रिगट के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि इसराइल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अलकुद्स ब्रिगट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है अलकुद्स ब्रिगट घाजा में हमास के बाद नमबर दो संगठन है 1981 से ये संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इसराइल के साथ हिंसक जंग लड़ रहा है अलकुद्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अलनाखल ये खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ादों को ओर देते रहते हैं हमास कैसे इसराइल की वार इस्टरडिली का दूर निकाल रहा है इसकी कुछ और बीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि युद्ध में जीत की गैरंटी आर्थिक नौकसान की तुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए लेकिन इसराइल के साथ ऐसा नहीं हो रहा युद्ध में इसराइल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है ठीक यहीं किस्सा युक्रेन में भी हुआ था दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ते मिसाइलों के खिलाप रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाइलों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाप इसराइल अपने महंगे मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इसराइल को भुगतनी पड़ रही है इसराइल ने इससे भचने के लिए आस्पांग में अपनी सबसे खदरनाथ परिंदे में से एक कोग पिंजरे से बाहर निकाला है इस परिंदे वाले हथियार की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इसराइल पर हमले के बाद हमास के लड़ा के सुरंगों में छिप जाते हैं जिसकी वज़े से इसराइल की सेना को उन्हें ठिकाने लगाने में परिशानी होती है हमास ने घाजा में करीब 500 किलो मीटर लंगी सुरंगे बना रखी है ये सुरंगे घानी आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है और हमास के इन सुरंगों का ठाह लगा पाना इसराइल की सेना के साथ वहां के खुफिय आजेंसी मोसाद के लिए भी चुनोती बन गया है इसराइल की मीडिया के मुताबिक इसी लिए इसराइल ने अपने सबसे ताकतवर जासूसी घ्रोन एलबिट हरमेज 450 को घाजा में उतार दिया है ताकि जमीन के नीचे बसी हमास की दुनिया का धक्षा निकाला जा सके और वहाँ छिपे हमास के एक एक लड़ाके को मौत के घाट उतारा जा सके इसराइली मीडिया का दाबा है कि ये जासूसी घ्रोन निकरानी के लिए बेहत कारगर है इसे इतना ताकतवर माना जाता है कि ये पाताल में छिपे दुश्मन का भी पता लगा सकता है इसराइल की मीडिया के मुताबि ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उडान भर सकता है इसकी रेंज करीब 300 km तक बताई है एलवेट हरमेस 450 ड्रोन करीब 170 km प्रती घंटे की रफ्तार से उडान भर सकता है और सबसे खास से इसका रेडार सिस्टम जो जमीन के नीचे होने वाली हलचल का भी पता लगा सकता है वो भी 18,000 फीट की उचाई पर उडान भनते हुए इसरेल के पास धुनिया की सबसे लिटिस तक्वीप वाले ड्रोन मौजूद है इसरेल के पास हमास के खिलाफ लड़ने के लिए भी बहुत से हथियार भी है जिनका इस्तिमाल इसरेल यूद जारी रहा तो जरूर कर सकता है दूसरी और ग्रोन के स्थे पर हमास भी कंजोर नहीं है कामिकाजी ड्रोन टेक्नलोची को इरान के जरीए हमास के आतनकवादियों तक पहुँचाया गया है इसके जरीए इसरेल की फौज के हरे एक मॉम्मेंट को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते हैं काले रंग का कामिकाजी ड्रोन आतनगाती हमला पर है इसी ग्रोन के जरिये अभी तक ITF के खिलाफ हमास ओपरीशन को अन्जाम देते आया है ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ग्रोन का सस्ता वर्जन है हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए है जिससे जमिंदूज की ये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है लेकिन इस्राइल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अखिला दुश्मन नहीं है लेपनन के हिजबुल्ला भी है, यमन के हूथी विद्रोही भी है जिनकी ओच से हमास के समर्थन में इस्राइल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे है हालात इतने बत्तर हैं जैसे कभी भी किसी भी वक्त तीसरा विश्युद भड़ा पुठ है जिशामन के हूथी विद्रोहियों ने फिर इस्राइल को निशाना बनाने की कोशिश की है इस स्वक्त लेपनन के हिजबुल्ला से भी ज़ादा हमले इस्राइल पर हूथी कर रहे है इन हूथी विद्रोहियों का आका है इरा हूथी विद्रोहियों के मिसाइल लाल सागर से हूती हुई दक्षने इस्राइल के इलट शहरे में गिरने वाली थी लेकिन इस्राइल ने लाल सागर से आती हुई उन बलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया क्योंकि दक्षने इज्राइल के एलट शहर में उसका Aero 3 मिसाइल डिकन्ट सिस्टम देना थे जिसने हूथी विद्रोहियों के मिसाइलों को पैचान कर मार गिराया हूथी विद्रोहियों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफ्ट केरियर आइजन हावर उतारा है तो वही हिस्बुल्ला के खिलाब भूमद सागर में जेराल फोड पहरा दे रहा है इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हमास के अंतिम लडाके की मौत तक शमन सियाती मिसाइल को इसराइल के एरो 3 मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने नश्ट कर दिया इसराइल का एरो 3 मिसाइल डिफेंस सिस्टम सठी खमले करने में वाहिर है और मिसाइल को ट्राइब करके उसे हवा में तबाह करने का दम रखता है इस्राइल ने जब Aero-3 Missile Defense System का टेस्ट किया था तो ये 100% सफल रहा था हमास किसी भी इस्तर पर इस्राइल के सामने नहीं टिक सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंत क्या है क्या किसी साज़िश के तयात पर शिमी एशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है नहीं चाहते कि महौल सान्त हो क्योंकि इन तीनों देशों को पता है कि पश्षी मेशिया उनके दुस्मन अमेरिका की कमजोर कड़ी है और इस्राइल की वज़ा से अमेरिका दुनिया में अलग थलग पढ़ता जा रहा है क्योंकि गाजा में जो कुछ हो रहा है उसके लिए अमेरिका को भी जिमेदार ठहराया जा रहा है ये तीनों देश से इसका फायदा उठाना चाहते हैं और इसलिए पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों को अमेरिका के खिलाप हिन लोगों ने खड़ा करना शुरू कर दिया पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों की संख्या अच्छी खासी है अगर रूस, इरान और चीन को इरान, जोड़, होवे, लबन, ओमा, फिलिस्तीन, कदर, सौधी अरब, सीरिय, तुर्की, सैयुक तरव अमिरा और यमन जैसे देशों का साथ मिल गया तो फिर पूरी बाजी ही पलट सकती है इन सारे देशों के बीच इस्रैल, अमेरिका के खिलाफ एक होने की ताकत उस लेवल पर कभी नहीं रही जैसा की दावा किया जाता रहा है सैयुक तरव अमिरात और इरान के बीच भी सोलगते मुत्ते हैं 22 देशों का अरब संगठ शब्दों का खेल खेल रहा है फिलिस्तीन में मानवी ये मदद के नाम पर कुछ ट्रकों को भेजे जाने के आलाबा इन देशों ने कोई कदम नहीं उठाया इरान के राशबती इब्राहिम रईसी अपने शब्दों से ही परमाणू युद छेड़ती रहे है जमीन पर उनका एक भी शब्द सही नहीं उत्रा है युद में कमजोर का मारा जानता है और हमास इसरेल से बहुत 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 कमजोर है लिहाजा घाजा जल रहा है धूदों कब तक जलेगा कोई नहीं जाना